प्रस्तूती करण जैसे हम लोगों के लिए सब के लिए जनता के लिए हाँ जी पीछे पीछे तो हिंदी में शब्द जो उप्योग में आ रहे हैं यह स्टेंडराइज हो चुके हैं या इंप्रोवाइजेशन का स्कोप है फार्मेटिंग अभी चल रही है यह स्टेंडराइज हो गया है आज शाम को जब बाबा आएंगे तो उनसे इस तरह है इस पर ही पूरा आज का टॉपिक ऐसा ही कुछ रख लेते हैं जब अधरनिया बाबाजी ने यह अनुसंद्धान किया जब इसको कहने की बात आई तो उनके पास चार लेंग्वेज का विकल्प था हिंदी है तो उनने हिंदी रास्त्र भास्या के नाम से एक शंदर्ब था ही और वहां का लोकल आवज लोकल लोगों का भाशा है इन्धी था तो उनने इसको हींदी में कहने की कोशिश में वह वोशिषके शब्स था उन सारे शब्दों का बिल्कुल इक डिपरेंट मेंग्ई पहल तो उन्होंने फिर तो एक separate dictionary ही दिया जितने शब्द यहां इस्तेमाल हुए हैं उसकी separate dictionary है उसके आधार पर वो इस बात को कहें पर नमस्कार हाँ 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 है चलिए विकल्ब को बंद कर दें यह आपके पास ही रहेगा हाँ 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 है क्लास काफी इजी हो गई है और हम अपने पुराने कॉलेज के दिनों में लौटी आए है क्या पता हाँ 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 है है तो मानव जीवन और शरीर का संयुक्त साकार रूप है जीवन शरीर को चलाता है और जीवन स्वयम में कैसे चलता है और उसका मेकनिजम कैसे काम करता है कहीं न कहीं यह हमारी स्विक्रिती अभी तक भी थी कि मन शरीर को चलाता है फिर मन और ब्रेन आपस में उलज जाते थे यह मन ब्रेन का ही कोई हिस्सा है कि क्या है फिर वो फिर आत्मा तो पकड़ में नहीं आता है तो अब एक बार हमको जीवन अपने आप में एक एंटिटी है दस क्रियाओं का एक आविभाज्य वर्तमान का नाम जीवन है जीवन जीवन रूप में रहता है ब्रहमित रहता है तो मानव रूप में हम दुखी रहते हैं जीवन जागरित होता है तो मानव रूप में हम सुख पूर्वक जीप आते हैं जीवन स्वयम जीवन ही सुखी दुखी होता है ये जबूरत है चुकि यह शब्द परंपरा में प्रचलित हैं कहीं न कहीं हमारे मन में आता है इसका मतलब मन कुछ व्रत्ति वी कुछ और होता होगा तो यह वर्ट का एक ठीक प्लेस्मेंट कर दिया कि भई क्रिया मूल में तो क्रिया है आस्वादन बोलते हैं तो हम प्लेरली अपने भीतर पहचान पाते हैं चैन बोलते हैं हम अपने भीतर पहचान पाते हैं कि मेरे भीतर सेलेक्शन हो रहा है और उसके आधार पर मेरा कारे व्यवार है तो कारे व्यवार के लिए जो निर्णय जीवन में हो रहे हैं उनका नाम चैन वह चैन क्रिया है और विसलेशन चित्रण चिंतन यह सब हमारे भीतर घट रहा है अभी हम देखें तो साड़े-4 क्रिया में हमारा जीना बन रहा है साड़े-5 क्रिया चुप है यही हमारे जीवन का खालीपन है बेसिकली साड़े-4 क्रिया केवल इंस्टूमेंट है और जो जो चीज जैसी है उसको वैसा पहचानने की छमता और आए साड़े चार क्रिया ब्रेन पे प्रोसेस होता है इसके उपर वाली क्रिया ब्रेन पे प्रोसेस भी नहीं होती है तो जैसे हम इसके उपर वाले पार्ट पर काम करते हैं वो ब्रेन को ठकने वाला मामला भी खत्म हो जाता है अब थोड़े सी इसमें और एडिशन आस्वादन एक स्वयम में एक स्थिती है हर्चन स्वयम में सुख की डिमैंड है और चैन उसके लिए एक्षन है हर्चन अपने भीतर सुख की डिमैंड का होना और उसके लिए कोई एक्षन का होना इसलिए कहा कि आस्वादन स्थिती क्रिया है और चैन जो है गती क्रिया है इसलिए ये स्थिती क्रिया है और ये गती क्रिया है तुलन तुलन स्वयम में प्रियहितल नाब न्याय धर्म की दृष्टी का होना इस दृष्टी के आधार पे विसलेशन का होना तो तुलन स्टिती है विसलेशन उस पे गती है ठीक आपने कहां कि साधे चाल क्रिया और ब्रैन में प्रोसेस होती है तो तुलन मतलब आदा तुलन नहीं होता है अधैं जागरत हैं तो पूरा तुलन होता है जो बेसिक्ली 5 क्रिया जो है वह प्रोसेänge पांछ ए तो पांच छृृण ए धाइड्ध हो गया अनि छिट्रण या तो केवल चित्रन ही हो रहा है कंडिशनिंग पर बेट जब का अर्थ स्पस्ट होता है तो चित्रन की रोशनी में चिंतन की रोशनी में चित्रन चिंतन की रोशनी में चित्रन होते ही आशा विचार इच्छा सही के अर्थ में सज जाता है अभी चिंतन का चिंतन शब्द का हम बड़ा लूज इस्तेमाल करते हैं चिंतन का अर्थ आशा विचार इच्छा को विसलेशन को समझने के लिए इन्वेस्ट करना तो क्या हुआ चिंतन के लिए विसलेशन करना अर्थ को पाने के लिए अपनी आशा विचार इच्छा को इन्वेस्ट करना ध्यान देना आशा विचार इच्छा को नियोजित करना अर्थ का स्पस्थ हो जाना बरावर चिंतन का होना तो अर्थ का स्पस्थ होने से चिंतन हुआ उसके पहले चिंतन के लिए प्रयास है और बाखी बाते हम लोग ने की है तो ये स्थितिक रिया तो आस्वादन, तुलन, चिंतन, बोध, अनुभव ये स्थितिक रिया है और इसके लिए जो एक्षन है उसको कह रहे हैं गतिक रिया आस्वादन के लिए चैन, तुलन के आधार पर विसलेशन, चिंतन के आधार पर चित्रन इसलिए ये जितनी भी स्थिती है, सिती को हम बोलते हैं बल और गती को बोलते हैं शक्ती इसलिए बोलचाल की भाषा में मनो बल, वृत्ती बल, चित्बल, बुद्धी बल, आत्म बल ये बल है और आशा शक्ती, विचार शक्ती, इच्छा शक्ती, समझने की शक्ती और प्रमान के रूप में ये हम, ये जीवन में शक्तियां है तो यूं कहें कि जीवन में पांच बल हैं और पांच शक्तियां है या यूं कहें कि जीवन दस क्रियाओं का पुंझ है या एक ही बात है तो अबने में जान कहा है करेंड इस पांच बल इस पांच और ने इस आपने कहा है उन्ट कम बेक टू कि जो पांच क्रिया हैं और आप रॉसर्ड बैद अप्रें जो दूसरी पांच क्रियां और नॉट प्रॉसेश्ट बैद ने एट अल विच मिस जीवन के साथ वो चलती है जीन दसों के दसों जीन में क्योंकि साड़े चार कृमाश करी आ पांच करी आ करिया माध्यम से हमको कारर व्यावार करना में इसलिए कंटिनवूसली प्रें प्रोसस था क्योंकि वो से खेंगि कौनेक्टीवीटी बनी ओई बुरह कर देना है तो यह पांच को पहले से बंदी था चार को भी बंद किये दसों क्रिया चुप फिर इसका मद जो आप डाइग्रम बनाते हो जहां जीवन उसको भी सब डवाइड हो सकता है कौन से डाइग्रम जो बॉल्ट टाइप जहां ब्रेन बीच में रखा एक साथ उतना दिखाने से कंफ्यूजिंग होता है इसके लिए देरे देरे उसको इंट्रड्यूस करते है एक साथ सब कुछ दिखा दिया तो फिर वह आपस में लिंक नहीं बन पाता है बढ़िया है हां अब देखिए एक जो प्रैक्टिकल फिलिंग हमको आ रही है कि जब मैं इन साड़े इंट क्रियाओं के बारे में हम बात करते हैं तो हम क्लियरली फिल कर पाते हैं जब चिंतन संकल गोध और प्रमानिक तानभव की बात करते हैं तो ऐसे लग रहा है यह कुछ हमसे रिलेटेड बहुत नहीं लग रहा है हमारी चाहना में तो है पर जितना क्लियर फिलिंग आस्वादन तुलन चैन विसलेशन चित्रन की आ पाती है उतना क्लियर फिलिंग इस उपर वाले पार्ट पर नहीं आपाती है तो अब एक बार यह उपर वाले पार्ट का क्या मतलब है इसमें क्या प्रोसेस होता है उसकी बात करते हैं तो कुल मिलाके ग्यान का मतलब क्या है यह विह प्रोसेशन ओ सब्कुए ग्यान मिन्स होना चार अवस्थाएं और उनके परस पर प्रुरकता उनका परस पर सम्वन है तो बैसे के लिए जो हम ग्यान की बात करते हैं, तो तीन पार्ट में हैं, जीवन ग्यान, मैं क्यों हूँ, क्या हूँ, कैसा हूँ, ठीक, अस्तित्व दर्शन ग्यान, सभी मवाइल अपना आफ कर दें, या वैब्रेशन में डाल दें, बढ़िया, अस्तित्व दर्शन मेंस, मुझसे अलग, जो भी कुछ है, उसके बारे में ग्यान, क्यों है, क्या है, कैसा है, मैं क्यों हूँ, मैं क्या हूँ, मैं कैसा हूँ, मुझसे अलग, जो भी कुछ है, ये अप्चारों अवस्थाओं की समस्तिकाईयां, और जो भी कोई रेलिटी है, सब कुछ जो भी कुछ है क्यों है, क्या है, कैसा है ये समझ में आता है मान भी है ता पूर्ण आचरन ग्यान मैं क्या हूँ, क्यों हूँ, कैसा हूँ मुझसे हटके जो भी कुछ है वो क्या है, क्यों है, कैसा है तो दोनों के बीच में सम्बंद समझ में आता है सम्बंद समझ में आता है तो उसकी अपनी जिन्दगी में और मेरे उसमें भूमी का स्पस्ट होती है तो इससे मानविता पूर्ण आचरन स्पस्थ होता है कैसा जीना है कैसे जीना है यह स्पस्थ होता है तो इसको कहा ज्ञान ज्ञान मानों में होने से उसमें विवेक उदर होता है विवेक क्या चीज है जीवन के अमरत्व का बोध, शरीर के नस्वरत्व का बोध, व्यवहार के नियमों का बोध इसको कहा, कि इससे मानव लक्ष स्पष्ट होता है क्या स्पष्ट हुआ? कि मानव लक्ष, समाधान, सम्रिध्धी, अभ्य, और सह अस्तेत्व पूर्वक जीना है, सह अस्तेत्व को प्रमानित करना है क्या स्पष्ट है, सम्रिध्धी, और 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 सम्रिध्ध there is a continuity of it. also being and becoming in this darshan whether there is a place for becoming also because when being is there, there is generally we have to transport ourselves from this being to another being a lower self to a higher self, let's say a very crude example one minute, one minute, then one more when the category of being is defined, then generally there will be a category called as becoming so being becomes something static given here and now and becoming is something which will be transported to another level look, there are two words, be and live I will connect with you mincse hir ekai tuva sahit Jayt Vyawasthah hai, a apne maulikta ke sath hai or us ka rehanay mincse us ka Vyawasthahme bahagidaari hai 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 har ekai ka nishchit aacharan ke sath me ho na sweemne Vyawasthah ho na, us ka nishchit aacharan ho na kya nishchit aacharan us ka samagra Vyawasthah me existence as a hole me participation hai nishchit aacharan hai, existence as a hole me participation hai यहां पर जो व्यवस्था है इस चित्र में जो दर्शाई गई है वो बीइंग है और मनुष्री का समाधानित हो जाना समझदार हो जाना वो बीकमिंग है इसको एक दूसरे ठीक है मेरे को लगता है बहुत प्रॉलम नहीं आगे जल सकते यह जीवन का लक्ष स्पस्ट हो जाए तो लक्ष के लिए दिशा स्पस्ट होना आवश्च है वहां तक पहुँचने के लिए विवेक क्या क्या मतलब है लक्ष का स्पस्ट होना और दिशा का स्पस्ट होना इस विज्ञान थोड़ी सी विज्ञान की एक डेफिनेशन है क्रिया वादी ज्ञान काल वादी ज्ञान और निरने वादी ज्ञान यह अब हम यहां आके विज्ञान का प्लेस्मेंट होता है साइंस टेक्नलोजी का प्लेस्मेंट होता है अभी वर्तमान में हम देखते हैं तो जो एक विरोधा भास है कंफ्लिक्ट है कि एक तरफ हम अध्यात्म की बात करते हैं फिर हम एक विज्ञान की बात करते हैं, एक तरफ लक्ष है, एक तरफ दिशा है, अध्यात्म की बात करते हैं, तो लक्ष मिलता है, पर्मानन्द, लक्ष तक पहुंचने की दिशा प्रमानित नहीं हुआ, सभी पा सकें, सभी पहुंच सकें, सभी के लिए उपलब्द हो जाए, प्रमानित नहीं हुआ, विज्ञान की बात करते हैं, तो लक्ष क्वेस्टनेबल हो गया, जितना भी प्रकृति को हमने नुक्सान पहुंचाया, तो लक्ष क्या करेंगे और किदर जाएंगे, हमारी रिसर्च जो है, आदमी के लिए अभिशाप होगी, या आदमी के लिए वर्दान होगी, हमको पहले से पता नहीं है, काड़ी किदर भी जा सकती है, तो हम लक्ष विहीन हैं, विज्ञान की बात करते हैं, दिशा की एक क्याती मिलती है, कैसे करना है, जिसने पहली बार है अइरोपलेन बनाया, उससे बहुत बेटर अइरोपलेन हम बना पार है, तो हर चीज के बारे में, एक सिद्धान उसको, मने कैसे करना है, प्रॉसेस की बात हो रही है, कहां पहुँचेंगे ये तैय नहीं है, इधर कहां पहुचना है, वो तैय कर दिया, कैसे पहुचेंगे, वो प्रमानित नहीं हो पारा है, ठेक है, अभी हम जो बात कर रहे हैं, सह अस्तित्वाद, लक्षी भी स्पस्थ है, दिशा भी स्पस्थ है, जांचना आपको है, इस रूप में, जब हम अब विज्ञान की बात करते हैं, तो क्रियावादी ज्ञान, संपूर्ण क्रियाओं का ज्ञान होना, काल, अब यहाँ टाइम, जब क्रिया है, तो वहाँ काल है, टाइम की बात आती है, मैं अभी डिटेल्स में नहीं जाओंगा, क्योंकि यह शिवरों का मैटर नहीं है, नॉर्मली बहुत चर्चर इसको नहीं छड़ते हैं, और उसके आधार पर हमको डिजन लेना है, निरना लेना है, और इसी बीच में सारा टेक्नलोजी का उप्योग सदूप्योग है, मैंने सिर्फ आपके सामने रख के छोड़ दिया है, ठेक, तो ब्रीफ में कहें, सह अस्तित्व अनुभव में क्या आता है, सह अस्तित्व अनुभव में आता है, संपूर्ण एकाईयां साथ साथ हैं, इसके पीछे जो आधार है, उसका स्पस्थ हो जाना, बोध में क्या आता है, लक्ष का बोध होना, दिशा का बोध होना, और हर एक वास्तविक्ता का बोध होना, चिंतन में क्या आता है, किसी भी इकाईयां का जो उप्योगिता है, जो उसका मुल्य है, मानव का मुल्य, वस्तुओं का मुल्य, संबंधों का मुल्य, संपूर्ण का जो उपियोगिता है, मुल्यों का साक्षातकार होता है, ये बात पकड़ में आते हैं, संपूर्ण के बात, लक्ष, दिशा, वस्तुवित्ता का बोध होता है, ये पार्ट अविव्यक्त होने से, ये पार्ट अपने आप नियंतिर्ट हो जाता है, अपने आप संयमित हो जाता है, अलग से संयमित करने के लिए कुछ नहीं करना तो संयमित होने के लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है तो क्या चीज़ काम करती है एक सुत्र काम करना शुरू कर देता है गुरू मुल्य में लगू मुल्य समाया रहता है जैसे ही बड़ा सुख मिलता है सुख का उपलब्द होना सुविधा का स्वैस फूर्थ नियंत्रित होना अब सामान से सम्मान की जरूरत नहीं है अब सुविधा से सुख की जरूरत नहीं है सुविधा अपने आप में नियंत्रित होना शरीर का उपयोग स्पस्ट होता है कि शरीर का कुल उपयोग मेरे समाधानित होने के अर्थ में है तो शरीर का हम शरीर को संभाल पाते हैं उसकी देखरे कर पाते हैं जिस चीज की उपयोगिता हम को स्पष्ट हो जाए उसकी देखबाल हम कर लेते हैं बढ़िया यह जीवन के बारे हमने कुछ बात की हाँ जी फिटे तो ग्यान बहुत क्लियर हो गया ग्यान को समझने वाला कौन है मानव ग्यान को समझने वाला मानव है तो ग्यान बहुत स्पस्थ हो गया स्वयम के होने को समझना अपने से दूसरे जो भी कुछ ही काईया है उनके होने को समझना दोनों के बीच में संबंद को पैचान पाना और मानिवितापूर्ण जी पाना समझ पाते हैं तो आचरण अपने आप निकलता है मानिवितापूर्ण आचरण आता ही है और उसके आधार पे विवेक का जागरित होना विवेक जागरित होने का मतलब है ये और उसके आधार पे science and technology का सदुपियोग होना सही direction में उसके मानव के समाधान सम्रिद्धी पूर्वक जीने के लिए प्रकृति में balance बने रहने के अर्थ में science and technology का इस्तेमाल होना ठेक? इस बारे में कुछ कहना चाहते हैं? science gives us the option we are discorrect time is so far it's the greatest time but needn't not to show अभी नहीं देता है लेकिन जब आम को मानव लक्ष स्पस्ट होगा तो accordingly फिट टमाटर का साइड पेटी में फिट करने के साब से उसका GM modify नहीं करेंगे तमाटर में तमाटर ही नहीं बचा के वल फ्लेश बचा फिर ऐसे काम नहीं करेंगे अब तमाटर में दूसरे डिसीप्लीन है और भी शामिल है सबी कुछ सबी कुछ पिर एकॉनमी कैसी होगी सब कुछ कैसे आगे लिए वस्था की बात का साइंस ऐसा कुछ अपसलूट मीनिंग नहीं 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 वह अभी ऐसा मीनिंग नहीं लक्ष की तरफ पहुंचने में दिशा उपलब्द हो जाए इसका नाम विग्यान है तो लक्ष तक पहुंचने के लिए दिशा उपलब्द हो जाए इसका नाम विग्यान है तो वहां पर और बहुत क्लियर होगा अभी अभी इतने बात कर रहे है कि संपूर्ण होना कोईग्जिस्टेंस है यह कोईग्जिस्टेंस अभी एक भाषा है इस कोईग्जिस्टेंस के पीछे कितना प्रसाईज है मामला विश शरीर और जीवन दो अलग-अलग वास्तविक ताएं हैं यह पता होने के बावजूद भी हवा नहीं लगती है मैंने सूचना मिलने के बावजूद भी तो पूरी प्रकर्ती का जो कोएग्जिस्टेंस है हर धर्ती की संपूर्ण इकाईयां एक दूसरे के कॉंप्लिमेंटेरियेंशिप में है चारों अवस्थाओं में से तीन अवस्थाओं तो अलड़ी है ही इस धर्ती पे मानव का प्र धर्ती पे चार अवस्थाओं का होना प्रमानित हो गया तीन अवस्थाओं का अपने आच्रन सहीत होना प्रमानित हो गया मानव का व्यवस्था में प्रमानित होना शेश है यही इस धर्ती की यात्रा के किसी पढ़ाव तक मानव जाती पहुंची है तो जब अनुभव जो होता है वो सहस्तितु में हो जो सहस्तितु का आधार है वो निकल के आजाता है वो क्या आधार है उसके चर्चाल करेंगे और भाने पहुचने के लिए जो दिशा है वो दिशा है वो इद्धारन होना और फिर उसके लिए उसकी स्पीड को बढ़ाने के लिए अपने समय के आपियोग करने के लिए फिर सारा तो यह टेक्नोलोजीकल जो टूल्स है वो इसमें विद्धियाद के जो तीन भाग दिये हुए है उसमें कहां फीट होते हैं वेदर इट इस क्रियावादी और अल्ट्री तुगेजर अल्ट्री तुगेजर तो यह टेक्नोलोजी विल नेवर भी डिस्रक्टिव यह एड्सेकली अभी देखें बहुते क्रिया रासायने क्रिया दो चीज़ें जिनका हम अध्यान करते हैं एक क्रिया मिसिंग त्ही जीवन क्रिया तुछं के बारे में वहाँ इसक्तिवतिर में और ग्रिया यह दिस पस्ट नहीं हुई तो इसका दुरुपियोग होना निश्चित है तो जीवन क्रिया के जागरित होने से मानव अपने लक्ष को पहचान पाता है और रसाइं बहुत एक रसानिक संसार का सदुपयोग हम अपने शरीर का इस दुपयोग नहीं कर पाते क्योंकि अमको प प्रस्त रखना मेरी आवशक्ता है और शरीर को गती पुर्दान करने के लिए सारे साधन है फिर मुझे एक बात का अच्छा है कि सम्टाइंज धवतीक रासायनिक जो क्रियाय होती है वो कभी कभी निगेटिवली एक्स एक्स्प्लिसिट होती है एक फैमिली जिसने पाश नोबल प्राइस मिलाए वो पाचो चारो लोग कैंसर से गए क्यूरी फैमिली क्योंकि उन्होंने पूरे संसार के ल करना पड़ा तो इसका विशलेशण यह स्ट्रक्चर में कैसा करें सब्सक्राइब यह व्यांट फूरि निकलाएं अब योगदान हम बोल रहे हैं वो कितना यूनिडिरेक्शनल है एक साइंतिस्ट साइंतिस्ट होने के बाद कितना खराब आदमी हो सकता है और उसके कारण इसके जिंदगी में कितना बड़ा तूफान हो सकता है तो अभी हमारी कुए एक डाइनिशन है जो बहुत एंणिच हो गई है और को जो टोटल डेवलस्ट की बात है जो होलिस्टिक डेवलस्ट मेंट की बात है कहीं नहीं वह सब और संसार तो जैसा है वैसा हो ही यह मैं ब शरीर अपना बाइलोजिकल नियम के साथ है तो कोई जरूरी नहीं कि विवेक और ग्यान में भी पर्फेक्ट होगा तीनों में पर्फेक्ट होने के बाद ही समाधानित होगा तो इसमें एक बात कही जा सकती है कि सारा शोध और वेग्यानिक का जिसको अभी हम बोलते हैं वो साड़े चार क्रिया का ही फैलाव है सारा जहंजट जोंकति हों सारा साहित्य, सारा जितना भी फैलाव है दिखाई देता है अभी साड़ा लगभग साड़े चार क्रिया का फैलाव लगभग तो वाके में एक परिवार कि कम से कम हम और आप उस पिड़ी के लोग है यदि उनको जॉइंट फैमिली पर ऐसे लिखने बोला जाए तो वो कुछ अपना जिया हुआ को लिख सकते है अभी हमारे आपके बच्चे केवल उसकी कल्पना कर सकते हैं एक बुकिश ऐसे उस पर लिख सकते हैं क्योंकि शायद अब उनको आने वाले समय में बहुत जल्दी हो सकता है दस बीस पचास साल में जॉइंट फैमिली भारत में हुआ करती थी यह एक इतिहास के पड़नों में ही हो सकता है पड़ने को मिले और अभी तो कई तरह की अभी तो जॉइंट फैमिली और है अभी तो अभी तो जॉइंट फैमिली वापस आ रही है के नहीं पता येकिन एक तीसरी फैमिली वापस आ रही है एक तीसरी फैमिली ओर जुड़ रही है जॉइंट फैमिली नुक्लियर फैमिली एंड ट्रडिशनल नुक्लियर फैमिली एंड वन मेन फैमिली लिव इन तो अब ही क्या हो गया देखिए हैंड प्लीज बात आगे बढ़ने देचिए मैं मुझको पता है कि मैं जो भी कुछ कहता हूं उसका बहुत बड़ा हिस्सा एक परिवार से एक परिवार से एक जीवन को क्या अपेक्षाएं हैं क्योंकि हमारी सारी सुवेच्छाओं के बावजूद जिस तेजी के साथ परिवार बिखर रहे हैं और उसमें जो जो अभी तक माबाप बच्चों सहीत इसको नुक्लियर फैमिली बोल रहे थे चूंकि एक और नई फैमिली निकला इसलिए इसको बोलना पड़ा ठादिशनल नुक्लियर फैमिली अभी नुक्लियर फैमिली का मतलब है कि हज्बन वाइफ में डाइवर्स हो जो है पत्नी बच्चों के साथ में रहती या पती बच्क के साथ में रहता है यह झालियर फैमिली में मैं कहँ हूँ कि यह हो गया टिस्नल युपलियर फैमिली औरे वो नहीं है महाराज मैं बिल्कुल अलग बात करते हैं वही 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 आप सुन लेजे ना सुनते नहीं सुन तो लेजिए महाराज सुन लेजिए पीछे तो अभी जो मैं बात कह रहा हूं मैं बिल्कुल एक जमीन की बात कह रहा हूं हमारे कुछ में तरह अमेरिका में रहते हैं तो उन्होंने बताया कि हमारे यहां जिसको आप आप नुक्लिर फैमली बोलते हो वह ट्रेडिस्नल नूक्लिर फैमली हुक ह्यां हस्वेंड वाइफ में डेवर्स हो गया और दोनों अमालिया तीन वच्चे है एक बच्का दो बच्का इसके सासथनी नूक्लियर में हाओ रहे हैं हाई है हस्बेन बच्चों के साथ में रह रहा है इसको न्यूकलियर फैमिली भॉल रहा है रहा है गभत अब हम Mao हैं कि एक परिवार से एक जीवन की क्या-क्या अपेक्षाइं है ठीक बदाईए माइक आपके पास चलिए मैं लिखता हूं जहां आपका ध्यान नहीं जाएगा कल अधरने बाबजी ने रात की चर्चा में एक बहुत गंभीर बात को रखा कि अधिकांस शरीर रोगी इसलिए पैदा होते हैं कि कही ना कहीं हमारा रहन सैन खान पान और हमारा संयम में गड़बड है तो सबसे बड़ी अपेक्षा तो किसी जीवन को एक स्वस्त शरीर की है और शरीर हमको किसी परिवार से ही मिलता है और जब भी ये परिवार के बाहर पैदा हो जाता है इसको इस शरीर है तो शरीर का पोशन सरक्षन की बात है और शरीर किस बात के लिए शरीर किस बात के लिए समधान के लिए तो समधान परिवार में उपलब्द हो ये चाहत है ही और समधान को मैं पासकूं इसके लिए मुल्यांकन हो सके परिवार में समधान का बात आगे बढ़ सके मैं एक अपनी समधान को पाके मैं अपनी मैं सफल हो जाओं है इस तरह से हमने देखा कि परिवार में एक लक्ष है अब परिवार की डेफिनेशन कहेंगे तो क्या दिया जाए समधान सम्रिद्धी पूरवक्ष क्या समधान सम्रिद्धी पूरवक्ष एक जीने वाला एक निश्चित लोगों का सम्मूव है उसमें कुछ निश्चित लोग है निश्चित मानव है तो मूल में कहें अब यहिदि वर्तमान में हम परिवार को देखें और उसको परिवाशा दें तो वर्तमान में परिवार का कैसा है सोख सुभिद्धा तन परनल में के वल सुविद्धा क्या समाधान सम्रिद्धी परिवार में इस लक्ष को पूरा करने के लिए संबंध है और परिवार में संख्या कितनी हो परिवार का डिजाइन क्या हो स्वरूप क्या हो इसकी एक क्लियरिटी की जरूरत है इतनी बातें क्लियर हो जाएं तो परिवार में व्यवस्था स्वरूप उसका डिजाइन कैसा होगा कितने लोग होंगे कितने पीड़ीа होंगी माव आपको साथ रखना है कि नहीं रखना है बच्चे कितने पैदा होना है पति-पत्नी के भी सारा मामला तो लक्ष के बारे में तो मामला ठीक है लक्ष दो तै हो गया संबन्ध की बात है आप पूछ रहे थे बीच में कि यह संबंध का क्या मतलब है और मुल्य और संबंध में क्या बात है तो अब वो सामने आ रही है संबंध की डेफिनेशन माहिक आपके पास आपके पास पूर्णता के अर्थ में अनुबंध संबंध का अर्थ पूर्णता के अर्थ में अनुबंध यह अनुबंध जो है सरकारे वाला कॉंट्रेक्ट नहीं है सहज स्विक्रेटी गिलिंग एक्सेप्टेंस एन पूर्णता क्या है पूर्णता क्या है हम पूर्ण होने के लिए एक दूसरे के साथ है यह पूर्णता क्या है पूर्णता का अर्थ है विश्वास पूर्णता हमारे भीतर अधूरापन हमको सिकार नहीं है अधूरापन क्या है विश्वास नहीं है तो भै है क्या भै है धर्ती के मानव के पास चार भै ना इससे जादा ना इससे कम प्राण भै पद भै धन भै और मान भै देखिए पांचमा भी कोई है क्या मान भै पद का मतलब है कि जो समाज के द्वाराव हमको उपलब्ध एक स्टैटस मान हमारा खुद के व्यक्ति के आधार पर समाज समाज के द्वारा प्रदत्पद प्राण भै है प्राण है किसे ने कहा यह पतनी भै किसमें आता है कि प्राण भै है मान भै है मान भै है ज्यादा एग्रेसिव हो गया तो प्राण भै हाज है कि अधर प्राण भै प्राण भी भै कोई है कि अधर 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 कोई समयन साथ आवसक्ति में अधर निया टेंट कोई कि अधन के कारण दवाओं में आता है लेकिन मानव है एक एक बड़ी है एक जामपल आया कि किसी ने अभी हरिद्वार में शिविर था दिल्ली का महल थोड़ा आज कर वहां सोरोजगार के नई योजनाय निकली हैं बच्चों का अपरण करके फिरोती मांगते हैं तो उस उन्होंने कहा कि किसी मा का बच्चा अपरत हो गया अब वो मा को जो भै है वो क्या चीज कब है क्योंकि बच्चे का प्राण में उसका प्राण बसता है चलिए मैं सोचता हूं काफी बात हो गए वापस लोट आते हैं अब बच्चा अगर प्रोग्रेस नहीं कर रहा है और उसको दिख रहा है कि यह दो साल में इसका पतन होने वाला है सामाजिक तरीके से और मैं माबाप मिलके हम इनके लिए कुछ कर नहीं पा सकेंगे इतना भी समझाने से और माबाप के मन में एक भै लगता है तो वो क्या है अरे पडोसी का बच्चा ऐसा होता है तो हमको कोई भै नहीं लगता है मैंने मैं हाज प्लीज मैंने जोग छोड़ दिया और जोग छोड़ा तो हमारे पिताजी काफी परिशान हुए एक दिन हमारे पिताजी काफी मजबूत आदम है पहली बार मैंने उनको रोते हुए देखा एक दिन वो रो दिये मेरे सामने बैठ मुझे जोड़ने के बाद कुछ भी बोलते थे मैं एक पॉलिसी अपनाई कि मेरे को जवाब नहीं देना है जो भी बोलेंगे मेरे को सुनते रहना कितना भी वो डाटते थे कुछ भी करते इस एक दिन रो दिये में जानता हूं। तो अच्छा आदम है जो करेगा अच्छा ही करेगा तो मैं दुनिया को क्या जवाब दूं कि क्या करता है आजकर इंजिनियर था तो बताने में अच्छा लगता था मैसूस करने में अच्छा लगता था तो क्या चीज है मान रहें तो खराब करता है इसलिए भी नहीं है अच्छा करता है वो हमको समझ में नहीं आता है वो भी उतना ही है कुल मिला के मान भे मैं थोड़ा अभी इसमें आपका टाइम बिगाड़ना चाहती है ठीक है तो कुल मिला के देखे जो हम कल बात कर रहे थे आप लोग मैं चको पता चला कि डिसकेशन्स में वो पचा नहीं है स्वयम गलती नहीं करना दूसरे की गलती को स्मेपुरवक्ती करने की चमता रखना अभी हमारे बच्चे हमारे खुश होने के लिए माध्यम है वो हमारे लिए सम्मान कमाने के माध्यम है हमें खुद में विश्वास की कमी है जिनको उनके माध्यम से पूरा करना चाहते हैं, वो हमारे लिए राइडिंग होसे हैं, एक बार यदि हम अपने विश्वास के साथ में खड़े हो पाते हैं, तो अवसर उपलब्द कराया जाए, शेश जो करेगा उसकी अपनी मौलिक्ता है, वो अपने आप में सोतंतर एक ज एक सेकंच सर, आपने नौकरी छोड़ी, तो आप मैचोर थे, और आप अपनी योग्यता साबित कर चुके थे, इंजिनियर बन के, तो वो आशोस्त थे, जैसा कि आपने बताया आपके पिताजी आशोस्त थे आप से, लेकिन एक छोटे बच्चे के भविश्य को लेकर जो होती है, तो चूँके मुझे लगता है वो चिंता में अस्तित्व का प्रश्न समाया रहता है, कि भविश्य अदर अन्रकार में है, भविश्य नहीं है तो जीवन नहीं है, तो मेरे ख्याल से कहीं वो प्रान भय से भी जुड़ा हुआ है, क्योंकि एक्जिस्टेंस की वाद है जिलाए, क्योंकि एक कहा है, मैं कहरा हुँ कि एक तो मान भय ही, और वो जूड़ कहीं भी जाए, क्योंकि वादा प्रान भय हैं जूटार में है, क्युटे लिटे करकें समझ शना है, यहां वी डौंट लगने ज़ बॉच्पॉच्ट, बिल्कुछ्ट भी ओंगने एक का वापस लटाएगे विश्वास पूंड ता एक लियर हों गया अब यह विश्वास की कमी विश्वास कि कमी क्या चीज है तो कमी होने से क्या होता है वो तो कुछ-कुछ हमको जलक पड़ गया लेकिन तुह नहीं होने का जलक है होना क्या चीज है इस पर बात करेंगे तो मूल में विश्वास क्या चीज है कि समझना जीना कि समझाना कि सीखना कि करना सिखाना छे डिजिट में धर्ती का हर मानव विश्वास पाएगा इसमें कहें भी कमी है उतनी विश्वास में कमी बनी रहती है समझना जीना समझाना सीखना करना सिखाना समझना और सीखना में क्या फर्क है माईक आपके पास है समझना बहुत क्लियरली अस्ते तुमें व्यवस्था को समझना व्यवस्था को समझने का मतलब है संबंध की पहचान यह जीवन साप एक्षक्रिया है यह पूरी तरह से जीवन जैसे अभी हमारे वीच में क्या चल रहा है समझना के सीखना समझना सीखना बहुत प्रसाइजली जैसे इनोंने कह दिया कि वह स्किल का है कम्प्यूटर चलाना सीखना गाड़ी चलाना सीखना कोई प्रोडक्शन एक्टिविटीज को सीखना खाना बनाना सीखना तो यह सीखना वाला पार्ट इधर है तो प्रकृति में व्यवस्था को समझना मानव, परिवार, समाज, संपूर्ण, प्रकृति में व्यवस्था को समझना होता है इसमें प्रैक्टिस कुछ नहीं है समझ में आया, नहीं आया यहाँ प्रैक्टिस इन्वॉल्व है शरीर के माते हम से तो यह सीखना स्केल्स को लेकर है ठीक है, आगे चलो समझने का रिजल्ट क्या होगा? जीने का रिजल्ट क्या होगा? सीखने का रिजल्ट क्या होगा? और करने का रिजल्ट क्या होगा? सिखाना समझना, जीना, समझाना के फल्स और रूप सुख सीखना, करना, सिखाना के फल्स और रूप सुम्रिद्धि का प्रमानित हो न, यह इसमें एड करता ही है, इससे साधन मिला, सुविधा मिली, यह सम्मंदों में जीने के लिए माना और प्रकर्ति के साथ हम पर्याप्त हो गए, बढ़िया, ठीक हो गया, अब देखें, हमारे वर्तमान जीने की शैली में, समझना कितना है, गायब, इसलिए जीना, गायब, इसलिए किसी दूसरे को समझाना, गायब, हमने कुछ सीखने का काम किया है, वो अपने आप में पूरा है की अधूरा है, अधूरा है, इसके फर सुरूप पॉल्यूशन, अर्थ वर्मिंग, जो भी जहंजट हुए हैं, हमारा करना अधूरा है, बिना प्रकृति के साथ अपने संबंद को पहचाने हमने कुछ करने की कोशिश की है, और सिखाने के मामले में हम बहुत कंजूस हैं, क्योंकि दूसरे ने सीख लिया, तो मेरा क्या होगा, क्योंकि यह स्वयम में विश्वास की कमी, इस एनलोजी को थोड़ा सा और फैलाएं, हर व्यक्ति अपनी पहचान की तलाश में है, हर व्यक्ति फैलना चाहता है, आदमी का फैलने के तीन आयाम है, विचार, व्याभार, कारे, सबसे तेज और आसान फैलना कौन से माध्यम से संभव है, उससे कम, उससे कम, कारे, तो एक नैचरल, ऐसा है, यदि वर्तमान जीवन शैली को देखें, तो डिजाइन क्या मिलता है, है, सबसे अदिक आर्ग में कहां फैला, कारे की जगह में मल्टिनैशनल, व्याभार की जगह में, कोई एक मिल जाए तो बड़ी बात, जिस एक के साथ हम 100% आरपार हो सके, हर एक के साथ हमको पर्दा रखना पड़ता है, यह शेर किया जा सकता है, यह नहीं किया जा सकता है, इवन घर में पत्मी के साथ, किसी एक के साथ भी हम 100% अस्वस्थ होके जी पाएं, और विचार के रूप में, I am not a person, I am a crowd, अनेक प्रकार के conflicting विचार मेरे ही भीतर रहते हैं, वहां में एक भी नहीं है, यह जो बिल्कुल, यह आदमी कैसा हो गया, सर के बल खड़ा है, विचार रूप में फैलना सबसे आसान क्यों है, क्या, यह जीवन सापेक्ष है, व्यवहार के रूप में उससे कम फैलना होता है, क्यों, यह मानव सापेक्ष है, कार्य के रूप में शरीर सापेक्ष है, एक और सुत्र, संपूर्ण कार्य व्यवहार के लिए समर्पित है, यह संपूर्ण व्यवहार कार्य के लिए समर्पित है, कौन सा ठीक, माइक आपके पास है, संपूर्ण कार्य व्यवहार के लिए समर्पित है, संपूर्ण व्यवहार कार्य के लिए समर्पित है, मार्केटिंग चैनल से लेके दिवाली आती है, तो किसको कितना गिफ्ट पहुंचाना है, यह इस पे निर्वर करता है, कि किस से कितना कार्य सिद्ध हो सकता है, किस से कितना कार्य सिद्ध होता है, किस के सामने कितनी विनमर्ता से पेश आना है, इससे सिद्ध होता है कि इससे कितना तारे सिद्ध होता है यह बहर की बात नहीं है एक परिवार के भीतर की बात है चार भाईयों में छोटा परिवार छोटा भाई सबसे अधिक पैसा कमाने लगे तो वो सबसे घर में डॉमिनेंट होने लगता है चार भवों में से जो सबसे देहज लेके आए ज्यादा देहज वाली को बोलने ख़़ा मुश्किल जाता है जब एक परिवार के भीतर является हलत है तो बाहर क्यों नहीं होगा जब खूनके रिष्टों मेशलत है तो बहर क्यों नहीं हो तो क्या लगता है यह धन समाज में इतनी महत्कोंछीज क्यों हो गई आदमी के योगता का यहादन केवल धन क्यों हो गया माइक आपके पास माईक आपके पास मैं शरीर हूँ सामान बराबर सम्मान सामान बराबर सम्मान सुविधा बराबर सुख कुल इतना गणित हमारे आसपास फैला हुआ एक और बड़ा इंट्रेस्टिंग सा मामला है पुर्सों का सेलरे नहीं पूछना चाहिए महिलाओं का एज नहीं पूछना चाहिए ये एक इंटरनेशनल मर्यादा है इंटरनेशनल ये ऐसा है इसके पीछे क्या तथ्य है कहां से निकल के आया ये किस मानसिक्ता से निकल के आ रहा है पुरुष कमाएंगे और स्थ्री भोगवस्तू इनके शग्दों को और आदमी की पहचान प्रतिष्ठा का पर्याय माने लिए वही सुत्र उतना ही आदमी की पहचान का अधार पैसा दोनों सुत्र मैं शरीर हूं और कहीं न कहीं महिलाओं में पहचान का अधार सुन्दर था इसके बारे में कुछ पूछ लिया और कम निकल गया दोनों बड़ी अकवर्सिति में आ जाएगे इधर नहीं कुछना है तो कुल मिला के अब हर चीज की जड़ के पीछे कुछ भी मानिता समाज में यदि प्रिवेल करती है और एक लाज़र कमिलेटि में प्रिवेल करती है इसका मतलब उसके कहीं रूट से ऐसे नहीं कुछ भी चल गया है अब हर चीज के पीछे हमको उसकी रूट नजर आएगी हर चीज के पीछे उसका कारण हमको पकड़ में आएगा और यही है यही है यही है सामने वाला भी कैसे बीहेव करता है यदि मुझको समझ में आता है तो फिर मैं अभी हम अधिकान समय रिस्पॉंड करते हैं कि रियक्ट करते हैं रियक्ट करते हैं जबकि हम चाहते क्या है रिस्पॉंड करें रिस्पॉंड कब करेंगे क्यों react करते हैं विश्वास में कमी जब जब विश्वास में कमी का सूचना ही केवल react करना है है इसलिए एक सूत्र है अपनी अक्षमता का प्रदर्शन क्रोध है अपनी अपनी अक्षमता का प्रदर्शन क्रोध है क्या अक्षमता क्या अपनी अक्षमता का प्रदर्शन क्रोध है क्या अक्षमता क्या अक्षमता समझने में कमी जीने में कमी समझा पाने में कमी सीखने में कमी करने में कमी सिखाने में कमी देना वह समें वांक वांक एपना है, वह रख प्रकोलास MARKS मैंन वांक है किया किसी फिजाने में वह करेंए तो मेरे को फिस दना रखारा दें नियुस हि मेरे को या आप से सर्टिफिकतच चेहिए और युदि कें नहीं देते हो तो में हिलने लगता हूं और यहीं मुझाको पता है कि टू प्लस टू चार होता है तो मुझको आपके सर्टिफिकेट के में डिपेंडेंडेंट नहीं है आप मानों तो भी ठीक नए इसे होने पर कोई फरक नहीं पड़ता है इसलिए आप मेरे विश्वास में कमी ही मेरा हिलना दोलना है किया चीज के बारे मिश्वास समझना जीना समझाना सीखना करना सिखा बढ़ीया अपने समझने में कमी है तो हमेशा कमी होती है कि अपने समझने में कमी अपने समझाने में करें फिर भी क्योंकि अधर पार्टी एक पहले छे दिन पूरे हो जाने देखें अभी हम अपने बचने के लिए गली तुरंट निकालना चाहते हैं है पहले यदि हम किसी को नहीं समझा पा रहे हैं तो अपने आप से कोश्चन पूछा जाए क्या मैं पूरा समझ गया हूं अरे ठैर तो जाओ पहले अपना तो हिसाब किताब लगाते नहीं हो सामने वाले को लगाने के लिए बिल्कुल सारा जुगार लगाए बैठे हो अपने ऊपर कोई चर्चा नहीं करना चाहते हो पहले अपना ओजिट कर लिया जाए सिस सामने वाले की बात करेंगे तो पहले अपने आप से कोश्चन पूछ है क्या मैं संपूर्ण को समझता हूं क्या उतर आता है कभी कभी हां कभी कभी हां से चलता नहीं हां जी प्लीज मैडम थोड़ा था इंपॉर्टेंट बात है हमको किसी आयाम में लगता है कि मैं समझता हूं है ना समझना अपने आप में एक अखंड चीज है इस अदिवाइड़ विकॉस एक्सिस्टेंश इटसल्फ इस अदिवाइड़ इभाई इपाई अंडेस्टेंट इट जय्टेंट आई अ अनडेस्टेंट इट्ट नई अडश समझ कहरें हैं वह किनी-किनी एरिया द में हमारी expertise है मैं computer programming में बहुत expert हूं समझना कुछ नहीं आवाँ वह एक हमने एक logic को set कर लिया समझना logic के ऊपर की चीज है तो अब समझ के नाम पे हम क्या मान के बैठे हैं हमारी कोई मानता इतनी गहरी हो सकती है जो मिलको बिल्कुल समझ यहीं लगती है अभी तो जानना और मानना के बीच में कोई differentiation हम कर नहीं रहे है तो एक बार उसको जाचा जाए और समझने का मतलब है कि मेरे जीने में तो सामने वाला आप से सुनना ही चाहता है आपके लिए उसका एक्सेप्टेंस आप जी चीज को समझा रहे हो वह आपके जीने में नहीं है तो आपके शब्दों के प्रति उसको भरोसा नहीं है बहुत सारे डानेमिक्स काम करते हैं कि इस प्रॉण को समझने और संपूर को समझाने की बात आप कर रहे हैं डेटूडे मैंटर की चाहिंअ हैं जानबूच के नहीं समझना चाहता है तो क्या ऑ और थोड़ा सा आगे चाहते हैं कि यह हमने कुछ बात की विश्वास को लेकर ऐसे बहुत सारे कुश्चन अब उठेंगे और सबका एक प्रैक्टिसेवल आंसर आपको दिखाई देगा यह विश्वास के बारे कुछ हमने बात की क्या बात किया संबंध अब वर्तमान कॉंटेक्स्ट में जैसा हम जी रहे हैं उसमें संबंध की परिभाशा को देखें अब हम दो काम पैरलल करते जाएंगे मैं सही आपके सामने रखते जाऊंगा और आप वर्तमान को उस कॉंटेक्स्ट में देखते जाएंगे ताकि हम कहां खड़े हैं यह भी स्पर्ष्ट हो जाए और उसके स्टेप्स क्या होंगे यह भी हमारे बीच में निकल के आजाए अभी यदि वर्तमान में हम संबंध को को देखें तो संबंध की डेफिनेशन क्या है कि वर्तमान में हमारा परिवार के बीच में या लोगों के साथ में संबंध का क्या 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 डेफिनेशन होगा सुविधा के लिए अनुबंध माबाप को पैसा कमाते हैं बच्चों को सुविधा उपलब्द कराते हैं डेड़ लाख रुपे साल वाले स्कूल में डाल दिया तो अच्छे स्कूल में डाल दिया वह अच्छे मांस लेके अच्छे कॉलेस से निकलके अच्छा पैसा कमाने लगे सफल हो गया सुविधा उपलब्द कराते हैं और ये भी एक कारण है कि बच्चे को जब तक माबाप से सुविधा की जरूरत है तब से एक संबंध मैसूस होता है जैसे ही वो पैसा कमाने लगता है अब क्या चीज़े हमारे बीच में समझ में ने आता है क्योंकि वो आवशक्ता तो पूर है इसलिए मोल्य मने क्या है उप्यों गिता ठाट पत्नी के साथ मेरा संबंद्ध भच्चों के साथ मेरा संबंध मित्टी के साथ मेरा संबंध उस मिट्टी का मेरी जिंदगी में जो योगदान है ये उसका मुल्य है एक दोस्त का मेरी जिंदगी में जो योगदान है ये उसका मुल्य है इस पैन का जो मेरी जिंदगी में योगदान है ये इस पैन का मुल्य है एक मानव का जो समगर व्यवस्था में योगदान है ये मा तो उसके पहचान क्या होगी इसलिए हम इस धर्ती पर एसेट है कि लाइबिलेटी है इस व्यवस्था में यदि हम उप्योगी हो पाते हैं तो एसेट है अधर्वाइज लाइबिलेटी है यही हमारी जिन्दगी का खालीपन है यही हमारी पहचान जिसको हम पाना चाहते हैं पर्मनेंट पहचान जिसको हम जीना चाहते हैं एसेट होने की पूरी संभावना है हर व्यक्ति एसेट हो सके यह शिक्षा का दाइत है तो झाहते हैं लब जादे हो जियंसेट हैं जिंधन हैं एसेट हैं जिस व्यक्ति पालचे टेडियो परोरे समाधान उतपाधन केंडरे हैं जी एवरी हुमन बेगेज़ेश्ट प्रदूसिंग फैक्टरी है अवरी हुमन बेगेज़ेश्ट प्रदूसिंग फैक्टरी जाता है हो जाएं तो मजा जाएं पर शोलिशन हम तो कहें इस आप अदमी को आदमी तभी कहें जब वो स्लुशन प्रुशन संट फैक्टरी